हे गाइज, वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल आज मैं आपको दुनिया के कड़वे सच से अवकत कराना चाती हूँ आपको पता है कि दुनिया में आपको सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट कर मिलती है तो सुन लीजिए या तो आप कोई महान हस्ती बन जाओ जो कि हर आम इनसान के बस में नहीं है महान हस्ती बनना हर कोई महान हस्ती नहीं बन पाता तो जीवन से पहले तो किसी को इतनी रिस्पेक्ट नहीं मिलती जब तक कि वो महान हस्ती ना बन जाए और एक आम इनसान को रिस्पेक्ट तब मिलती है जब वो मर जाता है जब वो अस्ति बन जाता है क्यों ऐसा होता है कि मरने से पहले जिसको कोई पूस्ता तक नहीं था आज मरने के बाद उसके रिष्टेदार दूर दूर के रिष्टेदार उसे पूछने आ जाते हैं क्यों ऐसा होता है कि मरने से पहले जिसके पास दो किलो मीटर तक के दूर रहने वाले रिष्टेदार तक जाने तक का पैसा नहीं था आज मरने के बाद वो हरिदवार तक पहुँच जाता है क्यों ऐसा होता है कि मरने से पहले इनसान को उसकी दवाईया लेने के लिए उसे कार स्कूटर में भी दवाई शोप तक नहीं ले जाया जाता लेकिन मरने के बाद उसे कंदे पर उठा के ले जाया जाता है क्यों ऐसा होता है कि मरने से पहले जो इनसान अच्छा खाना फफोड भी नहीं कर पाता उसे मरने के बाद देसी घी पीने को मिलता है उसके मुँ में देशी घी डाला जाता है तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको जो अभी जिंदा है उसको अभी रिस्पेक्ट देनी है मरने के बाद रिस्पेक्ट देने का क्या फायदा तो आज का हमारा जो वर्ड हम सीखने वाले हैं वो इसी कड़वी सच्चाई पर बेस्ट है आज का हमारा वर्ड है Esteem Esteem वर्ड के मिनिंग को इसली याद रखने के लिए हम इसे दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे पहला पार्ट है E, S, T, E इसको हम कैसे बोलेंगे अस्ती और M से होगा मे अस्ती बनने में रिस्पक्ट क्यों? तो इस तरह से आपको कोशन पूछना है अस्ती बनने में रिस्पक्ट क्यों? उससे पहले क्यों नहीं? तो Esteem का मीनिंग है रिस्पक्ट एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं Esteem को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया था E, S, T, E और M से में तो आपको अपने आप से कोशन पूछना है कि हमें क्या ऐसा करना चाहिए कि अस्ती बनने में रिस्पेक्ट मिले किसी को तो एस्टीम का मिनिंग है रिस्पेक्ट तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही लास्ट में जाते जाते एक संटैन सुन लेते हैं तो What is the use of giving esteem to a person after his death क्या फायदा वर्सन के मरने के बाद उसे रिस्पेक्ट देने का तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे चैनल की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहें थैंक यू